हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? वेल, एक और वीडियो के साथ मैं आपके सामने मौजूद हूं। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे अजीब चीजें जो हमारे साथ नींद के दौरान होती है, यानी कि हम जब सो रहे होते हैं तब हमारे साथ जो अजीबो गरीब घटना घटती है उसके बारे में। तो शुरू करने से पहले यार मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि आप अगर ये वीडियो देख रहे हो और आप नए हो तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर लो। इससे क्या होगा कि हम जो भी नया वीडियो बनाएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत झट से मिल जाएगा, समझे? तो subscribe कर लो यार, क्या दिक्कत है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो पहली जो चीज है वो है sleeping पैरालिसिस। पैरालिसिस वो situation है जब हमारा बॉडी काम करना रोक देता है या तो बंद कर देता है। sleeping पैरालिसिस तब होता है जब एक इंसान जब वो गहरी नींद से जागने के बीच में पहुंचता है तो उसकी बॉडी तो पैरालाइज्ड ही होती है, लेकिन वो बंदे का दिमाग जागा हुआ होता है, उसकी आंखें जागी हुई होती है। उसकी वजह से क्या होता है कि हम चिल्ला रहे होते हैं, हम चीख रहे होते हैं, हम कितनी भी कोशिश कर रहे होते हैं लेकिन हम हिल नहीं पाते, हम उठ नहीं पाते, हम बोल नहीं पाते। और कभी-कभी तो इसकी वजह से लोगों को घबराहट और बेचैनी भी महसूस होती है। और कई बार तो इन सारी चीजों को शैतानी चीजों से, डेविल चीजों से कंपेयर किया जाता है, लेकिन अगर साइंस की माने तो साइंस के हिसाब से ये बिल्कुल नॉर्मल है और ये कईयों के साथ होता है। अगली जो चीज है वो है sleeping जर्क। कई बार हम मजे से नींद में सो रहे होते हैं, अच्छे से सो रहे होते हैं और अचानक से हमारे बॉडी में एक झटका महसूस होता है और हमारा नींद टूट जाता है। इसे sleeping जर्क कहते हैं और हम में से कई लोगों ने इस चीज को महसूस किया है। साइंस के हिसाब से हमारी बॉडी में नींद के दौरान कुछ ना कुछ चेंजेस होते रहते हैं, कभी हमारे ब्लड में, कभी हमारे ब्लड के फ्लो में, कभी हमारे नर्वस सिस्टम में, कभी हमारे मसल्स में। तो इसकी वजह से क्या होता है कि उस चेंज को कंप्लीट करने के लिए हमारे बॉडी में सडन झटका महसूस होता है जब हम नींद में होते हैं। और इसी दौरान कई बार हम सपने देख रहे होते हैं कि हम कभी कहीं पर चल रहे हैं या सीढ़ी चढ़ रहे हैं या कुछ कर रहे हैं या दौड़ रहे हैं और अचानक से हम गिर रहे हैं, और सपने में गिरने से बचने के लिए हमें ये झटके महसूस होते हैं। ऐसा हमें सपने में महसूस होता है, लेकिन ये हकीकत नहीं है। अगली जो चीज है वो है आईज मूवमेंट। जब भी हम सोते हैं तो हम तीन डिफरेंट लेवल में सोते हैं। मतलब पहली जो होती है, पहली जो नींद होती है हमारी, वो हल्की और कमजोर यानी कि पतली नींद होती है, जो जरा से भी हलचल से हम उसमें उठ जाते हैं। दूसरी जो नींद होती है वो उससे थोड़ी गहरी होती है, और तीसरी जो यानी कि जो रैंप है वो सबसे गहरी होती है। तो जब हम सबसे गहरी नींद में यानी कि रैंप में होते हैं तो कई बार हमारी आंखें जो है वो मोशन में होती है, मतलब लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट वो हिलती रहती है। और कई बार कई लोगों के साथ तो ऐसा होता है कि जब वो रैंप में होते हैं यानी कि जब वो सबसे गहरी नींद में होते हैं तो उनकी आंखें हल्की खुली हुई होती है, आधी खुली हुई होती है। और ये तीन स्टेप की जो नींद है वो रात भर कंटिन्यू होते रहती है, मतलब हल्की से गहरी और गहरी से हल्की। और जब भी हम हल्की नींद में जाते हैं तो हमारी आंखों का मूवमेंट बंद हो जाता है। ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन का प्रोड्यूस होना। जब भी हम गहरी नींद में होते हैं तो हमारे शरीर में ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन प्रोड्यूस होता है, बनता है, जो हमारे मसल्स के डेवलपमेंट में, हमारे ग्रोथ, हमारे बोन्स के डेवलपमेंट के लिए जिम्मेदार होता है। साइंटिस्ट का मानना है कि ये जो हार्मोन है, जब हम सबसे ज्यादा गहरी नींद में होते हैं तभी ये सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है। इसके पीछे बस इतनी सी वजह है कि जब हम रात में सो रहे होते हैं उस वक्त हमारे ब्लड में ग्लूकोज लेवल बहुत कम होता है। सोने के दौरान हमारे गले के मांसपेशियों का सिकुड़ना।
जब भी हम सोते हैं और जैसे जैसे गहरी नींद में जाते हैं, हमारे गले के जो मांसपेशियां हैं वो रिलैक्स हो जाते हैं और रिलैक्स होने की वजह से वो सिकुड़ जाते हैं। आपने कई बार लोगों को देखा होगा कि जब वो गहरी नींद में जाते हैं तब वो खराटे लेना शुरू कर देते हैं। इसके पीछे वजह इतनी सी ही है। और गले के मांसपेशियों का सिकुड़ना ये तब तक के लिए खतरनाक नहीं है जब तक आपको इससे सांस लेने में कोई तकलीफ ना हो। नहीं तो कई बार लोगों के साथ ऐसा भी हुआ है कि जब वो सोते हैं तो उनके गले की मांसपेशियां इतनी सिकुड़ जाती है कि उन्हें सांस लेने में खासा तकलीफ होती है और कई बार तो वो ठीक से सांस नहीं ले पाते और इसके वजह से उनको डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेना पड़ता है। अगली जो चीज है वो है टीथ ग्राइंडिंग या फिर ब्रैक्सिज्म। टीथ ग्राइंडिंग का मतलब है दांतों का पिसना। कई बार हम रात में सोते सोते अपने दांतों को पिसते रहते हैं या जोर से उसे रगड़ते रहते हैं, ये हमें नहीं पता चलता, लेकिन हमारे साथ जो सोया है उसको ये चीज महसूस होती है। और कई बार तो हम सुबह उठते हैं तो हमारे दांतों में तकलीफ होती है, कई बार हमारे दांत टूटे हुए होते हैं और कई बार हमारे दांतों के जो मसूड़े हैं वो फूले हुए होते हैं और हमारे जबड़े कटे हुए होते हैं। सोने के दौरान हमारी किडनी धीमी काम करती है। हमारी बॉडी में किडनी का काम होता है कि वो हमारी बॉडी के टॉक्सिन को फिल्टर करती है और उसे यूरिन के थ्रू निकाल देती है। लेकिन रात में सोने के दौरान जब भी हम गहरी नींद में होते हैं तो ये जो फंक्शन है हमारी किडनी का वो धीमा हो जाता है, जिसके वजह से कई सारे लोगों को रात में टॉयलेट जाने की जरूरत नहीं पड़ती। और कई बार हम जब सुबह उठते हैं और पहला टॉयलेट करते हैं तो वो काफी डीप, डार्क और गाढ़ा होता है। हमारे अजीबो गरीब सपने। कई बार हम नींद में सो रहे होते हैं और हमें अजीबो गरीब सपने आते हैं। कई बार डरावने सपने आते हैं तो हम डर जाते हैं, कई बार नींद में हंसने लगते हैं, कभी नींद में रोने लगते हैं। लेकिन आज तक इस चीज को कोई समझ नहीं पाया कि हमें सपने आते क्यों हैं, क्या वजह है। और हमें सबसे गहरा सपना जो है वो तब आता है जब हम सबसे गहरी नींद में होते हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि जैसे वो सोने की कोशिश करते हैं, वो सोने के लिए जाते हैं, वो आंख बंद करते हैं और उन्हें सपने आने शुरू हो जाते हैं। और कुछ लोगों का ऐसा भी कहना है कि कई बार वो अपने सपनों को कंट्रोल भी कर सकते हैं, मतलब कि वो सेम टाइम पे वो सपने में भी होते हैं और उसी वक्त जो भी आसपास में बातें हो रही होती हैं, जो भी घटनाएं घट रही होती है, वो उसको सुन और महसूस कर सकते हैं। हम में से कई सारे लोग हैं जो सपना देखते हैं। बहुतों को अपने सपने याद रहते हैं कि हाँ मैंने सपना आज ये देखा, लेकिन कईयों को सपना याद ही नहीं रहता है कि मैंने सपने में क्या देखा था। कई सारे लोग हैं। और कई बार लोगों को इतने अजीबो गरीब सपने आते हैं कि वो किसी को बता भी नहीं पाते। और कई बार तो ऐसे भी सपने आते हैं जो कि उस पर्सन के आइडेंटिटी से बिल्कुल अपोजिट होते हैं। तो भैया आप ये अब सोचो कि इसमें से कौन कौन से सपने आप देखते हैं और आपके साथ नींद में क्या क्या होता है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ हमारा आज का ये वीडियो खत्म होता है। मैं जल्दी इसका सेकंड पार्ट बनाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक में क्लिक कर दें और अपने सोशल मीडिया में शेयर करें। और प्लीज ये जो लाल बटन है ना सब्सक्राइब का, इसको मार मार के तोड़ दें, यानी कि जम के सब्सक्राइब करें, ये मेरी आपसे गुजारिश है। तो दोस्तों दूरदर्शन में आज इतना ही। नमस्कार।